Hi guys, welcome to my YouTube channel GS study point. Friends, चलिए मॉडर्न हिस्ट्री को कंटिन्यू करते हैं, जिसमें आज हम जो है एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक कांग्रेस से पूर्व जो संस्था या संगठन की स्थापना की गई थी उनको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप चाहे जो भी एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, उसमें जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ से जो है तीन तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। या तो जैसे आपको संगठन का नाम दे दिया गया और पूछा गया कि ये संगठन कब बना था, या संगठन का नाम दे के पूछा गया कि उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे। तीसरी चीज जो है क्वेश्चन आया था कि इसमें जो है सीक्वेंस में जो है आपको इन चीज़ों को, इन संगठन या सोसाइटी को लगाना था, ठीक है। तो इस, इसी तरह से जो है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो कांग्रेस था, आ, अगर आप यहाँ पे एक चीज़ और बता देती हूँ, यहाँ पे हम जो है उन्हीं, उन्हीं मतलब पॉइंट्स को देखेंगे, उन्हीं फैक्ट को देखेंगे जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप इस चीज़ों को समझ जाते हैं तो इससे संबंधित जैसे भी क्वेश्चन आएंगे आप जो है आसानी से उसको करने में सक्षम होंगे। तो यहाँ पे हम पढ़ते पढ़ते ही चीज़ों को याद कर लेंगे। क्लियर है? तो चलिए देखते हैं। देखिए कांग्रेस, कांग्रेस जो है एक राष्ट्रीय लेवल की संस्था थी या संगठन था, ठीक है, लेकिन उससे पूर्व ही जो है क्षेत्रीय लेवल पे स्थानीय समस्याओं को या क्षेत्रीय समस्याओं के समाधान के लिए जो है बहुत सी ऐसी संस्था या संगठन की स्थापना की गई थी। क्षेत्रीय लेवल पे ही जो ब्रिटिशों की जो दमनकारी आर्थिक या राजनीतिक नीति थी, उसके खिलाफ जो है ये संगठन, मतलब उसके खिलाफ आंदोलन के लिए संगठन बनाए गए थे। दूसरी चीज़ यहाँ की जो क्षेत्रीय लोगों की जो समस्या थी, उनकी जो मांग थी, उनको सरकार तक वो पहुँच पाए, इसके लिए जो है ये संगठन बनाए गए थे। इन संगठन के माध्यम से जो है सरकार तक जो है उन लोगों की, स्थानीय लोगों की समस्याओं को पहुंचाया जा सके। साथ ही वहाँ की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, जैसे कि बंगाल है, बॉम्बे है, या यहाँ की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो भी जो है बहुत ज़्यादा दमनकारी व्यवस्था की तरह थी। तो उसमें प्रशासनिक सुधार के लिए भी जो है ये संगठन बनाए गए थे। तो इस तरह से जो मांग थी उनके लिए क्षेत्रीय लेवल पे जो है ये संगठन की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो मेनली जो है चीज़ें देखने को मिलती है कि तीन ऐसे स्थान हैं जहाँ पे जो है ये संस्था स्थापित की गई थी। तो आपको इन तीनों को याद रखना है। एक तो बंगाल पे, ठीक है, दूसरी बॉम्बे पे और तीसरी जो है मद्रास पे, ठीक है। तो ये तीन बहुत मेजर मेजर जो जगह थी यहीं पे ही जो आंदोलन चलाए गए थे, यहीं पे जो है तो यहीं से जो है जो संगठन का भी जो निर्माण है यहाँ हुआ। और इन संगठन का जो नेतृत्व है, ठीक है, इन संगठन का जो नेतृत्व है वो किन्होंने किया कि वहाँ के जो बुद्धिजीवी लोग थे, जो प्रभावशाली वर्ग थे, उनके द्वारा जो है ये नेतृत्व किया गया। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि कौन से स्थान पे कौन कौन से संगठन का निर्माण हुआ था। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना। पहले हम बंगाल का देखेंगे, फिर बॉम्बे का देखेंगे, फिर मद्रास का देखेंगे। और आपको इनको सीक्वेंस में भी याद करते हुए चलना है, क्योंकि आपको जो है सीक्वेंस में भी ज़्यादातर जो है क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। क्लियर? तो चलिए देखिए, बंगाल में जो है राजनीतिक संगठन के रूप में जो है, देखिए सबसे पहले जो शुभारंभ किया था एक तरह से राजनीतिक आंदोलनों का, उसका श्रेय जो है किसको जाता है, तो राजा राम मोहन राय को जाता है, क्योंकि ये सबसे पहले प्रवर्तक रहे हैं राजनीतिक आंदोलन के। और ये जो है पाश्चात्य विचारों के भी जो है बहुत प्रभावित जो है व्यक्ति रहे हैं। तो इसका जो श्रेय है वो जो है राजा राम मोहन राय को जाता है। इन्होंने जो है भारतीय समस्याओं को जो है ब्रिटिशों तक पहुंचाने का आ, बहुत बड़ा काम किया था। ठीक है, और जो एक लेकिन जो बंगाल है, ठीक है, तो इनके जो सहयोगी थे, बंगाल में जो इनके जो सहयोगी थे, उन्होंने जो है एक राजनीतिक संगठन बनाने में बहुत बड़ा योगदान दिया। और उन्होंने जो है इनके जो विचार है, इनकी जो मांग थी, जो जनता की मांग थी, उनको ताकि ब्रिटिशों तक पहुंच पाए, इसके लिए जो इनके सहयोगी थे उन्होंने एक सभा बनाई थी, बंग भाषा प्रकाशक सभा। और ये बनी कब थी, तो 1836 में बनी थी। ठीक है, अब उसके बाद क्या हुआ, ये बस वहीं सिमट के ही रह गई थी, ज़्यादा ये प्रभावशाली नहीं हो पाई थी। तो 1838 में जो है जमींदारों द्वारा जो है एक जमींदारों के मतलब हितों की सुरक्षा के लिए जो है जमींदारी एसोसिएशन या इसी को लैंड होल्डर एसोसिएशन कहा जाता है, तो ये जो है बनाया गया था कब, 1838 में। और किसके लिए, कि जमींदारों की हितों की सुरक्षा के लिए। इसीलिए जो है यार इसमें कि जितने मेंबर रहे हैं वो सारे कौन थे, तो जमींदार ही थे। और ये जो है बहुत प्रभावशाली संगठन रहा, इसीलिए जो है इसको जो है भारत की पहली राजनीतिक सभा भी कहा जाता है। अगर आपको पूछा जाता है कि भारत की पहली राजनीतिक संगठन या सभा कौन सी है, तो जमींदारी एसोसिएशन थी। और इसका नेतृत्व जो किया था ने, वो कौन थे, द्वारकानाथ टैगोर। ठीक है, इनके द्वारा ही स्थापित की गई थी नेतृत्व में। क्लियर है, क्वेश्चन पूछा गया था तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो है 1843 में जो है आया था आपका बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। ये जो है वहाँ पे जो स्थानीय लोग थे, तो क्षेत्रीय लेवल पे जो राष्ट्रवाद की जो भावना है उसको वृद्धि करने के लिए ये जो है वहाँ की राष्ट्र भाव, राष्ट्रवाद की भावना है उसको जागरूक किया जा सके, इसके लिए जो है अठारह में जो है बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी। आगे चल के क्या किया गया, इन दोनों के उद्देश्यों को मिला दिया गया और इनको जो है मिलाकर एक नया जो है एसोसिएशन बनाया गया अठारह सौ इक्यावन में, और वो कौन सा था, ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। और इनका सुझाव दिया और इनके ने, और किनके नेतृत्व में बनाया, तो राधाकांत देव के। ठीक है, तो क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। और याद रखिएगा किसको मिला के, जमींदार एसोसिएशन और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी को। ठीक है, तो इन दोनों के उद्देश्यों को मिला के ये जो है नया एसोसिएशन बनाया गया था, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन। और ये याद रखिएगा सारी जो संस्था है वो बंगाल की ही है। अब 1866 में जो है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई और किसने करी, <clears throat> सॉरी, तो 1866 में जो है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की किसने, तो दादा भाई नौरोजी ने। ठीक है, और ये जो याद रखिएगा यहाँ पे जो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन था वो जो है इन्होंने स्थापना करी थी लंदन में, इसको याद रखिएगा कहाँ की थी, तो लंदन में जो है ईस्ट इंडिया सोसाइटी का गठन किया था दादा भाई नौरोजी ने। और यहाँ पे इसलिए कि जो भारत के लोगों की जो समस्या है, ठीक है, यहाँ पे जो भारतीय लोग रहते थे, जो एन एनआरआई रहते थे, उनकी जो समस्या है या मांग है उनको जो है ब्रिटेन तक पहुंचाया जा सके, इसके लिए जो है इन्होंने ये एसोसिएशन बनाया था। क्लियर। आगे जो है 1875 में जो है इंडियन लीग की स्थापना की और किसने की, तो शिशिर कुमार घोष ने की। इसका भी यही उद्देश्य था कि लोगों में जो है राष्ट्रवाद की भावना को जागृत किया जा सके और इनमें जो है राजनीतिक शिक्षा को जो है प्रोत्साहन दिया जा सके इसके माध्यम से। तो इसमें बस यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंडियन लीग की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई थी, तो शिशिर कुमार घोष की, और कब, तो 1875 में। फिर 1876 आता है, तो 1876 में इसका नाम जो है बदल दिया गया और रख दिया गया क्या, इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। और इसका जो नेतृत्व किया, इसको सुझाव किसने दिया, तो एक इसके किया था तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने। ठीक है, तो इस इसी का जो है परिवर्तित रूप था Indian association of Calcutta. Clear है इतनी चीजें।
आगे देखते हैं, अब हम आते हैं कहाँ पे, बॉम्बे की जो राजनीतिक संगठन है इस पे जो है चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए बॉम्बे में आपको तीन चीजें याद रखनी है। बॉम्बे में जो है अठारह सौ बावन में जो है बॉम्बे एसोसिएशन बना था, बस आपको इसी को याद रखना है। ज़्यादा जो है प्रभावशाली नहीं हो पाया, इसीलिए जो है अठारह सौ सड़सठ में जो है आ, अरे हाँ याद रखिएगा जो बॉम्बे एसोसिएशन है वो एक्चुअली में जो है क्यों बनाया गया था, तो जो आ, सरकारी नियम थे, ठीक है, जो सरकारी नियम थे उनमें जो है भेदभाव किया जा रहा था, भारतीयों के साथ जो है इसमें भेदभाव हो रहा था, तो उसी बात को जो है ब्रिटिशों तक पहुंचाने के लिए उनके विरुद्ध में जो है ये एसोसिएशन बनाया गया था। आगे जो है अठारह सौ सड़सठ में जो है एक पूना सार्वजनिक सभा बनाई गई थी और इसका जो नेतृत्व की आ, मतलब नेता थे या जिनकी द्वारा ये स्थापित की गई थी वो थे महादेव गोविंद रानाडे। इसमें क्या था कि इसका उद्देश्य यही रहा कि सरकार और जनता के मध्य एक तरह से ये सेतु का काम करते, मतलब जो जनता की समस्या है वो जो है सीधे सीधे जो है सर, सरकार तक पहुंच पाए ताकि उसका समाधान निकल पाए, इसलिए जो है ये पूना सार्वजनिक सभा गठित की गई थी। इसमें क्वेश्चन भी आया था कि भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग जो है किस सभा के द्वारा की गई थी, तो आपको बताना है पूना सार्वजनिक सभा। क्लियर। आगे जो है अठारह सौ पचासी में जो है आ, इसी चीज के लिए कि जनता की समस्याएं जो है सरकार तक पहुंचा पाए, पहुंचाया जा सके, उनके समाधान निकाला जा सके, जनता में राष्ट्रवाद की भावना जागृत की जा सके, इसके लिए जो है अठारह सौ पचासी में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की गई थी और इनका श्रेय जो है तीन लोगों को जाता है, ठीक है। एक है सैयद बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता और केटी तैलंग, ठीक है। तो इनके नेतृत्व में जो है ये जो है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बना था। क्लियर है। आगे चलिए देखते हैं, अब आते हैं हम मद्रास में। मद्रास की तीन चीज और याद रखिएगा, आपको सीक्वेंस याद रखना है, ठीक है। कभी कभी इसको बंगाल और बॉम्बे का मिला के सीक्वेंस दे देता है, कभी कभी मद्रास बॉम्बे बंगाल का मिला के दे देगा, तो आपको याद रखना है कि कौन सा कब बना था, पहले कौन सा याद आया था। क्लियर है। मद्रास में जो है इसी चीज के लिए जो है राष्ट्रवाद की भावना जागृत हो सके, क्षेत्रीय समस्याओं का समाधान हो सके, उसके लिए जो है मद्रास नेटिव एसोसिएशन का गठन किया गया था। लेकिन ये जो है ज़्यादा प्रभाव नहीं हो सका, ज़्यादा प्रभावी नहीं हो सका, इसकी वजह से जो है अठारह सौ चौरासी में जो है उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए जो है मद्रास महाजन सभा का गठन किया गया, जिसका नेतृत्व जो है, जिनका श्रेय जो है तीन लोगों को जाता है, वी राघवाचारी, बी सुब्रमण्यम और पी आनंद चार्लू, ठीक है। इसका जो है स्थानीय संगठन के जो कार्य हैं उनको जो है समन्वित करना था इसका उद्देश्य, ठीक है, किसका? मद्रास महाजन सभा का। तो इतनी चीजें जो हैं आपको याद रखनी है, यहाँ से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्लियर है? I think आपको आ, समझ आ गया होगा। और वीडियो कैसा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा, पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन आप कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपके डिसलाइक का कारण क्या है, क्या हमें उसमें क्या सुधार करने की आवश्यकता है। ठीक है, तो चलिए, thank you, thank you for watching.